नमस्कार दोस्तों, कल इस वक्त तक तस्वीर साफ हो चुकी होगी किसकी सरकार कहां पर बन रही है। ये तकरीबन तकरीबन आप मान करके चलिए कि इस वक्त तक पूरी तरह से तस्वीर साफ हो जाएगी। लेकिन एक तस्वीर मैं अभी साफ कर देता हूं, कल चुनाव के नतीजे जो रहेंगे वो तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन उससे पहले एक बड़ी चीज मैं आपको बताने जा रहा हूं, और वो ये कि पांचों राज्यों के अंदर डंके की चोट पर मोदी जी हार रहे हैं। अब आप कहेंगे कि ये कैसी बात हुई, डंके की चोट पर मोदी जी हार रहे हैं, पांचों के पांचों राज्य हार रहे हैं। ये बात तो गले नहीं उतरी, ये बात तो ज्यादा बोल दी। आपके जहन में अगर ये चीजें आ रही हैं तो मैं आपको एक लाइन और देता हूं, वो ये कि मोदी और bjp के बीच का अगर आपको खेल समझ में आ गया तो आप भी ये बात कहेंगे कि हां वाकई मोदी जी पांचों राज्यों के अंदर डंके की चोट पर हार रहे हैं। अब ये खेल क्या है वो इत्मीनान से समझ लीजिए, और खेल जब आप समझ लेंगे तो फिर आपके जहन में भी पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि कैसे मोदी जी पांचों राज्यों के अंदर डंके की चोट पर हार रहे हैं। देखिए, पहले मैं आपको 2018, 2018 का गणित मैं आपको बता देता हूं, और 2018 का गणित बता करके फिर मैं आपको यह बताता हूं कि किस राज्य में bjp की जीतने या हारने की पोजीशन है, और फिर उसके बाद में bjp जीत रही है। कल 2023 के जब हम बात करेंगे 3 दिसंबर कल की, तो bjp जीत रही है तो उसमें मोदी जी का क्या योगदान है और क्या योगदान नहीं है, और bjp अगर हार रही है तो उसमें किसका योगदान है और किसका योगदान नहीं है। एक एक करके पर दर परत इन सारी चीजों को मैं आपके सामने खोल करके रख देता हूं और आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि मोदी जी पांचों राज्यों में डंके की चोट पर कैसे हार रहे हैं। सबसे पहले आप ये देख लीजिए, 2018 का जो आंकड़ा है मैं आपके सामने रख देता हूं। 2018 में किस राज्य में हुआ क्या था। सबसे पहले आप 2018 में राजस्थान का आंकड़ा देखिए। राजस्थान में क्या है, 200 सीट, 200 सीट में से 101 बहुमत के लिए चाहिए, आपको मालूम है, और congress की आई 99 सीटें। 99 सीटें जो है वो congress की आती हैं 200 में से, और 73 सीटें यहां पर bjp की आई, 27 सीट यहां पर अन्य की आती है, 27 में से भी 6 बीएसपी की थी।
ये 2018 का राजस्थान का गणित है और उसके बाद में राजस्थान में congress की सरकार बनी थी। bjp से सरकार छीन करके congress ने अपनी सरकार बनाई और अशोक गहलोत मुख्यमंत्री बन गए। मध्य प्रदेश का इसी तरह से 2018 का गणित देख लीजिए। मध्य प्रदेश में 114 सीटें, 230 सीटें कुल हैं, 116 सीट चाहिए बहुमत के लिए। congress की आई 114 सीटें, bjp की आई 109 सीटें और 7 सीटें आई अन्य की, और सरकार बनी congress की। यह मध्य प्रदेश का गणित है। और छत्तीसगढ़ का गणित अगर आप समझेंगे तो छत्तीसगढ़ का गणित है 90 सीटें कुल हैं, 46 सीट बहुमत के लिए चाहिए और 68 congress की आती हैं, 15 पर महज bjp सिमट जाती है। जो 15 साल का शासन था वो 15 सीटों में सिमट करके रह गया और 7 सीटें वो अन्य की आती हैं। ये छत्तीसगढ़ का गणित है। और उसके बाद में तेलंगाना का गणित अगर आप देखेंगे तो तेलंगाना में 119 कुल सीटें हैं, 60 सीटें बहुमत के लिए चाहिए। बीआरएस जो अब बीआरएस हुई है उस वक्त में टीआरएस थी, उसकी 88 सीटें आती हैं, congress की 21 सीट आती है, bjp की एक सीट आती है और अन्य की यहां पर 19 सीटें आती हैं। यह जो है तेलंगाना का गणित है। और इस बार क्या होगा तेलंगाना में ये आपको बताने वाला हूं। और 40 सीटों वाला मिजोरम है जिसमें 21 सीट बहुमत के लिए चाहिए, एमएनएफ की 26 सीट है, congress की 5 सीटें हैं और bjp की एक सीट है। और वहीं पर अदर्स की बात करेंगे तो 8 सीट है जिसमें गठबंधन के सरकार bjp इसमें शामिल हो गई एक सीट को लेकर के, और एमएनएफ की तरफ से जोरमथांगा मुख्यमंत्री बनते हैं। अब आइए उस बात पर जो बात मैंने शुरुआत में जिसका जिक्र किया कि डंके की चोट पर मोदी जी कैसे पांचों राज्यों के अंदर हार रहे हैं। ये पांच राज्यों का गणित आपने देख लिया। अब पांच राज्यों का गणित अगर आप 2018 का देखेंगे तो अभी आपको समझ में आ जाएगा दो राज्य कि bjp ना तीन में है ना तेरह में है। तेलंगाना में bjp की सिर्फ एक सीट थी और अब की बार भी bjp की वही जो है वो हो सकता है दो सीट बढ़ जाएंगी, चार सीट बढ़ जाएंगी, इससे ऊपर bjp कहां बढ़ेगी। तो तेलंगाना bjp नहीं जीत रही है, किसी हालत में bjp नहीं जीत रही है और ना ही किसी गठबंधन में शामिल होकर के bjp जो है वो कह सकती है कि हमारी सरकार बनी है, क्योंकि वहां पर या तो congress जीतेगी या बीआरएस जीतेगी और bjp दोनों ही गठबंधनों में शामिल नहीं हो सकती है, ना ही कोई उसको शामिल करेगा। तो तेलंगाना पहला ऐसा राज्य हो गया पांचों राज्यों में से जिसमें bjp की हार होनी तय है। क्लियर है। इसके बाद में मिजोरम में कल वैसे काउंटिंग नहीं होगी, वहां पर एक त्यौहार है और उस त्यौहार के लिए वहां के लोगों ने, वहां की पॉलिटिकल पार्टी ने कहा कि हमारा जो काउंटिंग का दिन है उसको बढ़ा दिया जाए। अब कल की बजाय वहां पर काउंटिंग परसों होगी। अब देखिए ये कितनी जो है वो गजब बात है। ये चुनाव आयोग जो है जिस पर इतना पैसा खर्चा जाता है, एक मंत्रालय के बराबर चुनाव आयोग चलता है, अगर आपको नहीं, अगर इस बात का जो है वो अंदाजा है तो मैं आपको बता रहा हूं चुनाव आयोग की कितनी जो है वो फंडिंग है, पैसा सरकार कितना देती है, किस तरह से चुनाव आयोग काम करता है। जिस तरह से एक भारी भरकम मंत्रालय चलता है उसी तरह से चुनाव आयोग चलता है। बाकायदा चुनाव आयोग को पैसा जाता है, सब चीज अलग अलग तरीके से सिस्टम के हिसाब से तय होती है। लेकिन यही चुनाव आयोग ये तक नहीं समझ पाता है कि तेईस तारीख का राजस्थान के अंदर देवउठनी एकादशी के लिए बड़ी शादियां होनी है, वहां पर हजारों की तादाद में शादियां होनी है और वहां पर डेट को तेईस से बढ़ाकर के पच्चीस करना पड़ा। और यही चुनाव आयोग इस बात को भांप नहीं पाया कि मिजोरम के अंदर तीन तारीख का त्यौहार है इसलिए चार तारीख का कर दीजिए। तो पता नहीं क्यों इतनी फजीयत करवाई जाती है, इतना पैसा लगने के बाद में भी क्यों नहीं सही तरीके से चुनाव आयोग का सिस्टम काम कर पाता है। खैर, अब दो राज्य आपके सामने क्लियर है। मिजोरम में भी bjp की पिछली बार एक सीट थी, अब की बार एक सीट है। मिजोरम मैं इसलिए दूसरे नंबर पर बता रहा हूं आपको क्योंकि एक मिजोरम में एक संभावना ये रहती कि bjp सरकार में शामिल हो जाती है, लेकिन इस बार ऐसा लग रहा है कि bjp को वहां की स्थानीय पार्टियां वो अपने गठबंधन में शामिल भी ना करें। और इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है मणिपुर। मणिपुर को लेकर के पहले ही जोरमथांगा ने कह दिया था कि हम नरेंद्र मोदी के साथ में मंच साझा नहीं करेंगे, अगर मंच साझा किया नरेंद्र मोदी के साथ में तो हमारे वोटों के तौर पर हमें नुकसान होगा, हमें भी प्रदेश के अंदर जो है पार्टी चलानी, सरकार चलानी है। साफ तौर पर उन्होंने दो टुक जवाब दे दिया था। और उसके बाद हुआ यह कि नरेंद्र मोदी वहां पर जा भी नहीं पाए प्रचार के लिए, क्योंकि अगर वहां जाते तो फिर मणिपुर की बात होती कि देखिए मिजोरम चले गए और पांच महीने से मणिपुर जल रहा है, मई से लेकर के अब तक मणिपुर नहीं जा पाए। इसलिए पहला ऐसा राज्य मुझे लगता है कि ये नरेंद्र मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने के बाद 2014 से लेकर के अभी तक पहला कोई ऐसा राज्य होगा जहां पर चुनाव प्रचार हुआ, चुनाव चले और मोदी वहां पर नहीं गए वोट मांगने के लिए। ये पहला शायद ऐसा राज्य होगा। खैर, अब आते हैं तीसरे स्टेट पर, छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में bjp को पिछली बार केवल पंद्रह सीटें मिली थी। पंद्रह साल का शासन और पंद्रह सीटें, और इस बार भी सरकार को लेकर के bjp के दूर दूर तक किसी exitpoll के अंदर भी चांस नहीं दिखाए गए हैं। तो यानी तीन राज्यों में bjp हार रही है, पूरी तरह से तय है ये। छत्तीसगढ़ में बहुत बड़ा उलटफेर, बहुत बड़ा उलटफेर अगर हो जाए तो फिर मानना कि यह सरकार बन जाए, वरना छत्तीसगढ़ में भी तकरीबन तकरीबन निन्यानवे फीसदी इस बात को आप मान करके चलिए कि वहां पर bjp सरकार बनाने को लेकर के कहीं से भी दिखाई नहीं देती है। अब बच जाते हैं आखिरी के दो राज्य हैं, राजस्थान और मध्य प्रदेश, राजस्थान और मध्य प्रदेश दो ऐसे राज्य हैं जिसको लेकर के कंफ्यूजन है। राजस्थान मध्य प्रदेश के अंदर एक सौ बासठ सीट आज तक के Exitpoll में दिखाई bjp के लिए, तो एबीपी न्यूज ने congress के लिए एक सौ पैंसठ सीट दिखा दी। सी वोटर जो है वो एक सौ पैंसठ सीट congress की देकर के उनकी सरकार बनाता है और bjp को एक्सिस माई india का Exitpoll जो है वो एक सौ बासठ सीट देकर के bjp की सरकार बनाता है। अब लोग भी कंफ्यूज और तमाम लोग भी कंफ्यूज कि भाई ये खेल क्या है। इस तरह से तो होता नहीं है कि एक पार्टी को जो है वो एक चैनल इतना ऊपर और दूसरी पार्टी को दूसरा चैनल इतना ऊपर। अब एक आदमी की आंख पर तो जो है वो काला चश्मा लगा हुआ है, या तो जो है वो एबीपी न्यूज पर congress का चश्मा चढ़ा हुआ है या bjp पर जो है bjp का चश्मा आज तक चैनल वालों के मुंह, आंखों पर चढ़ा हुआ है। कोई ना कोई तो बात है, वरना ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि एक सौ पैंसठ उसको, एक सौ बासठ उसको, ये तो दोनों ही ऐसी बातें हो गई। इतना तो हो जाता कि चलिए दस पांच सीट से वो जिता रहा है, दस पांच सीट से वो कम करके जिता रहा है। Exitpoll का और मतलब क्या होता है? ये तो सरासर जो है बेईमानी है। तो अब मध्य प्रदेश और राजस्थान, इन दोनों राज्यों को लेकर के कंफ्यूजन है कि यहां पर क्या होगा। और हमारी जो लाइन है कि पांच राज्यों में मोदी जी डंके की चोट पर हार रहे हैं, वो पूरी कैसे हो पाएगी इन दोनों राज्यों को लेकर के तो बहुत भारी कंफ्यूजन है। और यहां पर अगर दो राज्यों में से अगर एक राज्य में भी bjp जीत गई तब तो फिर लाइन खराब हो जाएगी। अब फिर ये कैसे हो, मैं आपको बताता हूं कैसे होगी। मान भी लीजिए कि छत्तीसगढ़, ये मध्य प्रदेश के अंदर bjp जीत जाए और मान लीजिए कि आप राजस्थान में bjp जीत जाए या दोनों में से किसी एक राज्य में bjp जीत जाए, तब भी मैं ये कहता हूं कि ये जो लाइन हमने लिखी है कि पांच राज्यों में डंके की चोट पर मोदी हार रहे हैं, वो सार्थक है। कैसे सार्थक है वो गणित समझिए। देखिए, मध्य प्रदेश में अगर bjp जीतती है, किसी भी तरीके से bjp अगर जीतती है मध्य प्रदेश में, मान लीजिए कि बहुमत से एक सीट, दो सीट, या बहुमत के बिल्कुल पास आकर के bjp अपना और लोगों को लेकर के जीतती है, निर्दलियों को अपने साथ ला करके जीतती है, तो भी वो जीत नरेंद्र मोदी की जीत नहीं है। और इस बात को कहने का आधार क्या है वो समझिए। इस बात को कहने का आधार है शिवराज सिंह चौहान की स्कीमें। और ये मैं आज पहली बार आपको नहीं कह रहा हूं। जब मैंने Exitpoll आपको दिखाए थे तीस तारीख को, उसी दिन मैंने पहली लाइन लिखी थी, ये ध्यान से याद कर लीजिए आप। पहली लाइन यही लिखी थी कि शिवराज को उनकी स्कीमों का फायदा मिल सकता है और उसमें सबसे बड़ी स्कीम वो लाडली बहना योजना की। लाडली बहना योजना लाडली बहना योजना की स्कीम अगर चलती है तो bjp के लिए एक अंडर करंट bjp को मिल सकता है और bjp हो सकता है कि उसकी वजह से जीत जाए। लेकिन फिर वो नरेंद्र मोदी की जीत नहीं मानी जाएगी, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी ने शिवराज सिंह चौहान को हाईलाइट नहीं किया, शिवराज सिंह चौहान की स्कीमें थी उनको हाईलाइट नहीं किया। लाडली बहना योजना का नाम उन्होंने तकरीबन तकरीबन ना के बराबर लिया है। अगर कहीं पर छुटपुट जगह पर एक आध बार लिया भी हो तो मैं पूरा हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आपको नहीं कह रहा हूं, लेकिन ना के बराबर। शिवराज सिंह चौहान की, उनकी सरकार की, मध्य प्रदेश bjp की जो स्कीमें थी उसका जिक्र नहीं किया, बल्कि जिक्र कर रहे थे एमपी के मन में मोदी, मोदी के मन में एमपी। और आज की तारीख में और कल की तारीख में, आज यानी दो दिसंबर और कल यानी तीन दिसंबर, और इस समय तक भी कोई आपको यह नहीं कह पाएगा ईमानदारी के साथ में कि अगर bjp जीती है मध्य प्रदेश में तो मोदी के नाम पर जीती है। वो बात अलग है कि जितने भी नेता रहेंगे bjp के वो मोदी को ही क्रेडिट देंगे, और जितने भी पत्रकार प्रवक्ता टाइप के लोग रहेंगे गोदी media के, वो भी मोदी को ही क्रेडिट देंगे। हारे तो नड्डा की चर्चा लगेगी, नड्डा की ही फोटो होगी, वो बात बिल्कुल सही है, उसमें कहीं इधर उधर कंफ्यूजन नहीं है। लेकिन अगर bjp जीतती है तो फटाफट क्रेडिट नरेंद्र मोदी को मिलेगा। लेकिन मैं ये कहता हूं कि bjp अगर जीतती भी है तो, हालांकि मेरे अनुमान से वहां पर congress की एक सौ अठारह से एक सौ तीस सीटें आ रही, जो exitpoll में मैंने आपको पहले दिन बताई थी, लेकिन अगर bjp वहां पर जीतती भी है तो वो शिवराज सिंह चौहान के नाम पर, उनकी स्कीमों के नाम पर bjp जीतेगी, क्योंकि उन्हीं का प्रचार प्रसार हुआ। महिलाएं उसी की बात कर रही थी। और ये मैंने पहले दिन भी कहा था कि अगर bjp को फायदा मिलेगा, अगर कोई अंडर करंट हो सकता है तो वो ये हो सकता है। अब आइए राजस्थान के ऊपर। राजस्थान के ऊपर आप आइए, और राजस्थान में अगर bjp एक परसेंट जीतती भी है तो, हालांकि राजस्थान में परसेंट एक मैं कह रहा हूं, वैसे मैंने अपने exitpoll में भी और अभी भी मैं इस बात को कह रहा हूं कि जबरदस्त जो है वो तरीके से bjp ने भी और congress ने भी चुनाव लड़ा है, ताकत लगा करके चुनाव लड़ा गया है। और मैं exitpoll के दिन मैंने ये कहा था कि राजस्थान का चुनाव सबसे आखिरी तक चलेगा। बाकी जगह पर हो सकता है कि बारह बजे तस्वीर क्लियर हो जाए, बाकी जगह पर हो सकता है कि शाम को तीन चार बजे तक तस्वीर क्लियर हो जाए, लेकिन राजस्थान का चुनाव जो है वो सबसे आखिरी तक चलेगा। और राजस्थान के अंदर क्या होगा क्या नहीं होगा, और राजस्थान में अगर कहीं सुई अटक गई तो हो सकता है कि फिर चुनाव जो है वो राजस्थान का या मुख्यमंत्री बनने का जो फैसला है वो, वो रात तक चले, वो रिजोर्ट तक चले।
हो सकता है कि फिर यहां से congress अपने विधायकों को सीधा कर्नाटक भेज दे, क्योंकि याद करिए कर्नाटक में ही एक ऐसा चेहरा है congress के पास में जिसने गुजरात से congress के विधायकों को बचा करके अहमद पटेल को राज्यसभा का सांसद बनाया था। मैं बात कर रहा हूं डी के शिवकुमार की। congress के संकट मोचक कहे जाते हैं डी के शिवकुमार और रिजॉर्ट politics के माहिर हैं, और उन्होंने ही गुजरात में congress के विधायकों को कर्नाटक में अपने रिजॉर्ट में ले जाकर के अहमद पटेल की सीट को बचाया था। और यह भी मैं आपको बताता हूं कि उन्हीं के रिजॉर्ट पर छापे भी पड़े चुनाव के समय पर डी के शिवकुमार को लेकर के, काउंटर किया गया डी के शिवकुमार को। लेकिन खैर अब चीजें वहां तक पहुंचेंगी नहीं पहुंचेंगी वो कल इस इस समय तक तकरीबन तकरीबन तस्वीर साफ हो जाएगी। लेकिन ये तस्वीर आज आपके जहन में कम से कम साफ हो गई होगी कि कोई ये ईमानदारी के साथ ये नहीं कह सकता है कि मोदी ने अपने नाम पर अकेले, अपने दम पर, मोदी लहर की वजह से एक भी राज्य bjp जीत जाएगी। अगर यहां पर राजस्थान में अगर जीत मिलती है bjp को, तो यहां पर जो सबसे बड़ी congress के लिए जो झटका रहा है या हो सकता है वो रहेगा हर पांच साल में सरकार बदलने की धारणा। क्योंकि लोग उसी बात को कह रहे थे कि नहीं, राजस्थान में गहलोत से नाराजगी नहीं है, गहलोत ने काम अच्छा किया है, गहलोत की स्कीमें अच्छी हैं, यहां पर बिजली जो है वो गहलोत के राज में सही आ रही है, बिजली के फ्री बिल, बिल हो रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद लोग ये कह रहे थे कि हम बदलना चाहते हैं क्योंकि यहां पर रिवाज ही कुछ ऐसा है। तो रिवाज bjp को राज दिला सकता है, मोदी जी का योगदान उसमें कम दिखाई देता है। और मोदी जी का अगर योगदान हो सकता है तो bjp को वहां पर हरवाने में हो सकता है। अब आप कहेंगे ये एक और ब्लंडर वाली लाइन है, बिल्कुल मैं ऐसी कोई भी लाइन नहीं बोलता हूं, क्योंकि अगर वसुंधरा राजे को सीएम फेस वहां पर बनाया जाता तो हो सकता है कि bjp ज्यादा अच्छी फाइट में होती। और झालरापाटन से लेकर के जयपुर तक मुस्लिम तबका यह कहता है कि अगर वसुंधरा राजे होती मुख्यमंत्री डिक्लेयर तो हम वसुंधरा राजे को वोट दे आते। अब हम वोट इसलिए नहीं देंगे क्योंकि हो सकता है कि कल को यहां पर बालकनाथ जैसे किसी सांसद को बैठा दिया जाए और यहां पर भी जैसे यूपी मॉडल चल रहा है वैसे ही राजस्थान मॉडल बन जाए। वसुंधरा राजे को लेकर के लोगों का यह कहना है कि वो कम्युनल फेस नहीं है, हिंदू मुसलमान की राजनीति नहीं करती हैं।
तो ये सारी चीजें हैं। अब किस तरह से जो है वो ऊंट किस करवट बैठता है वो कल शाम को क्लियर हो पाएगी तस्वीर, कल शाम तक सब चीजें कंफर्म हो पाएंगी। लेकिन मुझे लगता है कि ये लाइन बिल्कुल कंफर्म हो चुकी है। अभी तक जितने भी चीजें हमने देखी है, exitpoll की जितनी भी खिचड़ी अभी तक पकी है, उसमें से ये तो साफ तौर पर निकल करके सामने आ गया है कि मोदी का नाम, मोदी का काम, मोदी का चेहरा वो कहीं नहीं चला। इस बार के चुनाव में किसी भी राज्य में मोदी के नाम पर कुछ वोट जरूर मिले हैं bjp को, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन मोदी ही अकेले जीता करके लेकर के आए हैं। अगर कोई आपको ये बात कह रहा है तो समझ लीजिए वो सिर्फ और सिर्फ अपने एजेंडे के तहत वो बात कह रहा होगा, वरना ईमानदारी से अगर कोई विश्लेषण करेगा तो कोई इस बात की हामी नहीं भर सकता है कि हां bjp अगर जीती है तो सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी की वजह से जीती है। मैं कह देता हूं इस बात को, डंके की चोट पर मैं इस बात को कहता हूं कि हां एक बहुत बड़ा तबका है, और मैंने अपने exitpoll में बार-बार इस चीज को जिक्र करते हुए कहा, जब राजस्थान की बात कर रहे थे, जब हम मध्य प्रदेश की बात कर रहे थे, कि अगर bjp को कुछ वोट मिलता है तो उसमें मोदी फैक्टर रहेगा, मोदी की वजह से कुछ वोट मिलेंगे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ मोदी की वजह से जीत मिले ऐसा बिल्कुल नहीं है। मोदी का 40% उस जीत में योगदान हो सकता है, लेकिन 60% और सौ परसेंट मुझे दिखाई नहीं देता है। और इसीलिए मेरे दिमाग में पिक्चर ये आती है कि मोदी जी 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव में डंके की चोट पर हारते हुए नजर आ रहे हैं और bjp और मोदी के बीच का गणित यही है। जीतेगी तो bjp जीतेगी, जीतेंगे तो bjp के मुख्यमंत्री या bjp के नेताओं की वजह से या bjp को लेकर के लोगों की जो धारणा थी उसकी वजह से मोदी के नाम पर चुनाव में इस बार bjp को जीत नहीं मिलती हुई दिखाई दे रही है। इसमें कोई किंतु परंतु नहीं मुझे दिखाई देती है। आप बताइए आप इसको किस तरह से देखते हैं? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है, घंटी है, उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।